जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। अच्छा जी आ, अब हमारा जो पेंडिंग है आज वैसे प्लान के अंदर जो था वो है प्रेजेंटेशन फॉर लेसी यानी बैलेंस शीट इनकम स्टेटमेंट में क्या चीज़ कहाँ नज़र आएगी और डिस्क्लोजर्स फॉर लेसी ठीक है? तो इनमें से एक एक चीज़ को अक्सर समझाने के लिए आपको उसी तरह से एग्जांपल देनी पड़ सकती हैं तो तकरीबन इस पर मुझे 45 मिनट्स चाहिए। और दूसरा ऑप्शन ये है कि हम डिस्काउंटिंग को कर लें, ठीक है? क्योंकि ईद की छः छुट्टियाँ हैं तो डिस्काउंटिंग थोड़ी सी हो जाएगी, एक दो सवाल मैं कर लूँगा, तकरीबन है को आधा घंटा, तकरीबन पैंतीस मिनट। दो सवाल मैं कर दूँगा, उसके बाद दो तीन आपके होमवर्क में दे दूँगा। और डिस्काउंटिंग वाले डिफरेंट तरीक़ों से डिस्काउंटिंग करनी है, और पास पेपर का एक सवाल भी होमवर्क में दे सकूँगा। फिर जब आप ईद के बाद आएंगे नेक्स्ट संडे जो ऑन है, उस पर मैं फोर्टी फाइव मिनट्स में पहले ये करवा दूँगा इंशाल्लाह। उसके बाद वो जो क्वेश्चन है पास पेपर का वो करवा के फिर हम डिसाइड करेंगे कि हम लीज को ही कंटिन्यू करें, वो वाला हफ्ता ईद के बाद ख़त्म कर डालें या I S forty one या ट्वेंटी वन में से कोई एक शुरू कर लेंगे, ठीक है? ओके? अच्छा मैं प्लान शेयर कर रहा हूँ साथ साथ आपके। चलें जी फिर ठीक है, ऐसा करते हैं, अब थोड़ा सा इसको पॉज लगाते हैं क्योंकि इस पर तकरीबन फोर्टी फाइव मिनट्स लग जाने। ये तो आसान है प्रेजेंटेशन, वैसे अगर चाहें कहें तो ये तो दो मिनट में पढ़ा जाएगा। ये पढ़ लेते हैं, ये पढ़ लेते हैं, सिर्फ डिस्क्लोजर छोड़ते हैं, ठीक है? शुरू करें काम। ये तो ओपन ही नहीं है यार, मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपको नहीं दिखा पाऊँगा, वो गुस्से में है अभी, नेट नहीं है, वैसे हो जाता, नेट तो मेरे पास भी है यार, लेकिन क्वेश्चन is financial statements भी तो मिले। ये तो कह रहा है सेक्शन ही नहीं ओपन करना मैंने। चलें ठीक है जी, फिर आ, खुद ही बना लेता हूँ आपके लिए मैं बैलेंस शीट वगैरह। आपको पता ही है आपकी आपका पी एन एल होता है, इसमें सेल्स कॉस्ट ऑफ सेल से कहानी चलती है, और यहाँ पर कुछ नोट्स जो हैं वो रेफ़र हो रहे होते हैं, note one cost of sale के लिए नोट टू, ये हम बनाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना जी। फाइनल अकाउंट्स के अंदर हमने यही तो काम करना है, यही तो वो टेस्ट करता है आजकल। आपको बताया भी था रिसेंट अटैम्प्ट के अंदर भी, पिछली पाँच छः अटैम्प्ट्स के अंदर सिर्फ डिस्क्लोजर्स ही बनवा रहा है फाइनल अकाउंट्स के, ठीक है। अच्छा जी, बैलेंस शीट में भी इसी तरह से आपके नॉन करंट एसेट्स होते हैं, करंट एसेट्स होते हैं, non current liabilities, equity, current सारा कुछ तो ठीक है। नॉन करंट एसेट्स के अंदर प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट पड़ा होता है, ऐसा ही है। अब स्टैंडर्ड ये कहता है आप चाहो तो राइट ऑफ यूज़ को अलग से प्रेजेंट करो, चाहो तो इसको राइट ऑफ यूज़ में शामिल करके फिर प्रेजेंट कर दो, ठीक है। On the balance sheet right of use can be presented either separately और in the same line item in which underlying asset would be presented. इसका वैसे डीप डाउन जाकर सोचें तो मतलब पता है क्या बनता है? इसका मतलब ये बनता है कि अगर लीज पर कोई पीपीई है तो वो पीपीई के अंदर ही छुपा दो राइट ऑफ यूज, यानी कि पीपीई हो, आगे जब बंदा नोट में जाए तो आगे ब्रेकअप दिया हो कि ये ओन्ड है और ये लीज्ड वाले, यानी राइट ऑफ यूज। और अगर कोई इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी की नेचर का एसेट है तो उसको इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के अंदर छुपा दो। अच्छा बस काफ़ी बोर हो रहे हैं आप लोग, ठीक है जी, ये इसी तरह का ही है, इंशाल्लाह मुश्किल नहीं है, है इंटरेस्टिंग ये भी, लेकिन अब चूँकि काफ़ी देर हो गई तो इसको बस करते हैं, ठीक है। ये दोनों सफ़े मैं इंशाल्लाह ईद के बाद आते ही पढ़ाऊँगा, लेकिन ये ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेज है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेज है, ठीक है, बता रहा हूँ मैं, ओके। लगेंगे इसके ऊपर मैक्सिमम भी फोर्टी मिनट्स, मैक्सिमम भी लग गए तो थर्टी टू फोर्टी मिनट्स चाहिए, लेकिन अब चूँकि बहुत ज़्यादा हो गया तो अब मेरे ख्याल में एक ब्रेक आपको देनी चाहिए, तो आप आ जाएं। ब्रेक हमारी क्या होती है, ये थ्योरी पढ़ते पढ़ते थक गए, न्यूमेरिकल कर लिया, न्यूमेरिकल करते करते थक गए, थ्योरी, ठीक है। ये नहीं सिर्फ एफ ए आर टू की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये कह रहा हूँ कि आपके जो पेपर्स भी हैं, ठीक है, आप एफ ए आर टू पढ़ते पढ़ते थक गए, अब आपका रेस्ट क्या है, आप ऑडिट शुरू कर दें, ऑडिट पढ़ते पढ़ते थक गए, रेस्ट क्या है, सीला शुरू कर दें, ठीक है, एम एफ ए शुरू कर दें। बात यह है कि आपका रेस्ट यही है, बाकी रेस्ट हो, असर से मगरिब गेम करें, पांच वक्त मस्जिद में नमाज़ पढ़ें, और उसके अलावा असर से मगरिब गेम हो गई, फिर भी कोई रात के टाइम में या दोपहर के टाइम में दोस्तों का घर जा रहे हैं ना, मैं बता रहा हूँ रूटीन, या आखिरी महीने में जब पढ़ते हैं, आप घंटा डेढ़ और भी दे लें, कोई मसला नहीं, लेकिन पढ़ाई बहरहाल गालिब होनी चाहिए आपकी, गालिब वो वाला गालिब, गालिब इम्कान है कि फिर आप पास हो जाएंगे इनसे। लें जी, पेज नंबर नाइन्टीज़ में कहीं पे सवाल होगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस में आए। हाँ यस यस, ये रहा जी, पेज नंबर 94 पे आ गए हैं सब, तो फिर मैं क्या करूँ, आ गए हैं तो चले जी, अब तैयार हो जाएं, फिर काम आपको काफ़ी सारा करना पड़ना है, ठीक है, घर जाके। <clears throat> सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि अगर चार साल की लीज़ है, ठीक है, और किराया है, ठीक है, किराया करना है दो सौ, दो सौ, दो सौ, दो सौ, सेम किराया। क्या करते होते थे आप? एनुइटी का फार्मूला लगाते थे, ठीक है। मिसाल के तौर पे इंटरेस्ट रेट है implicit in the lease is eleven percent, चलो ऐसे ही इलेवन कर लो, दस कर लो, ट्वेल्व कर लो, कुछ भी कर लो,
Ten percent दस कर ईजी हो जाएगा।
नहीं तुम अब तुम इलेवन ही करो, इजी हो जाएगा जी।
ठीक है सर। सिक्स ट्वेंटी
छः सौ बीस
जी सर।
भाई कह रहे हैं छः सौ बीस, ओके छः सौ इक्कीस कर लो।
छः सौ बीस चालीस पाँच।
सुनो जी, ये बात इंपॉर्टेंट नहीं है, बात इंपॉर्टेंट ये है, आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि एनुइटी के फार्मूला की खसूसियत बताएं, क्या करता है ये,
जब सेम लीज हो तो सर इकट्ठे निकल एक ही फॉर्म से निकल आता है।
क्या फिर क्या करता है,
एक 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 फॉर्म से निकल आता है सारा।
तो खसूसियत किसको प्रेजेंट वैल्यू पे लाता है, प्रेजेंट वैल्यू किसे कहते हैं?
प्रेजेंट वैल्यू
अच्छा आप ज़रा देसी अल्फाज के अंदर इस बात को सुनो, एनुइटी का फार्मूला करता क्या है?
लीज
एनुइटी का फार्मूला सारे कैश फ्लोज को पकड़ता है और पहले कैश फ्लो से एक पीरियड पीछे लाकर छोड़ देता है। मिसाल के तौर पे अगर एक और सवाल मैं बनाऊं चार साल का, पहला किराया सिफर है, दूसरा किराया साढ़े तीन सौ, तीसरा साढ़े तीन सौ, चौथा साढ़े तीन सौ। अब जब आप एनुइटी का फार्मूला लगाएंगे, ठीक है, रेट आप इसमें कुछ भी ले लें, ट्वेल्व परसेंट ले लें, भाई कह रहे थे टेन परसेंट लें, चलो आप उधर साढ़े तीन सौ आ गए, थोड़ा सा इसको माफ़ी दे देता हूँ मैं, टेन परसेंट कर देता हूँ। जी बोलो, आप क्या करो,
एट फोर्टी है जीरो वाली डेट पे।
जीरो वाली डेट पे भाई कह रहे हैं, ये ये सबको पता है इस बात का,
Eight forty point six
यस।
ये सबको पता है इस बात का।
eight forty one
annuity का फार्मूला जो है उसकी खसूसियत क्या होती है, एट फोर्टी one आया।
one जी सर।
एनुइटी के फार्मूला की खसूसियत जो है वो क्या है, वो सारे कैश फ्लोज को पहले कैश फ्लो से एक पीरियड पीछे। अब ये जो है ना, ये इंटरवल है, ये इंटरवल साल का भी हो सकता है, ये छः महीने का भी हो सकता है, ये क्वार्टर का भी हो सकता है, मंथली भी हो सकता है, पता है ना आपको, ठीक है। तो हाँ, एनुइटी के फार्मूला ने क्या करना है, सारे कैश फ्लोज को पहले कैश फ्लो से एक पीरियड पीछे लाकर छोड़ना है। कोई मसला?
इसको एक और साल पीछे ले आएंगे।
हाँ जी, ये मसला ज़रूर होगा फिर कि जब ये एट फोर्टी वन यहाँ आएगा तो हम तो प्रेजेंट वैल्यू चाह रहे होते हैं यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे स्टार्ट खड़ा होता है ना लीज के ऊपर, हम यहाँ पे डिसीजन मेकिंग जब कर रहे होते हैं, ठीक है, तो फिर आपको क्या करना पड़ता है, आपको इसको सिंपल डिस्काउंटिंग करके एक पीरियड पीछे लाना पड़ता है, ठीक है, okay.
Yes sir. Seven fifty one seven five one
तो भाई कह रहे हैं कि जिसको आप मज़ीद जो है वो अगर डिस्काउंट करेंगे, सिंपल डिस्काउंटिंग करके एक साल पीछे लाएं, करना सिखाता हूँ अभी, ठीक है।
one one two seven fifty one
तो ये कितना आ रहा है, seven fifty one. ये बात समझ आई?
बोलो। तो एनुइटी का फार्मूला देखो, आप कहोगे सर अजीब बात है, हम जब डंकी वर्क करना चाह रहे हैं तो करने दें, हम इस साढ़े तीन सौ को
एक
सिंपल डिस्काउंट करके दो साल पीछे ले आते हैं, इसको भी दो साल पीछे ले आते हैं, तीन, इसको तीन साल पीछे लाएंगे और इसको चार साल पीछे लाएंगे। हम ये कर लेने दें, कर लें, इस सवाल में तो हो जाएगा। बीस साल वाला सवाल आ गया तो क्या करोगे,
बैठे रहेंगे।
फिर बैठे रहोगे, टाइम ज़ाया होगा, ठीक है ना। अभी दिखाता हूँ आपको सवाल पास पेपर का, ऐसे नहीं है, ठीक है। बीस साल वाला नहीं, बेसिकली बीस इंस्टॉलमेंट वाला तो आ सकता है, चौबीस इंस्टॉलमेंट वाला तो आ सकता है, पच्चीस वाला तो आ सकता है। क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट कर दे, एक साल के अंदर चार आ गए, पाँच साल की लीज कर दे, पाँच चौके भी हो गया ना कम। बहो बहो करो, करी जाओ फिर डिस्काउंटिंग सिंपल, समझ आ रही है। तो हम बहरहाल सीखेंगे तो ज़रूर, ठीक है। बाकी पर्चे के अंदर अगर इतना ही सादा सवाल हो तो आपकी मर्जी है, लेकिन आपको इतनी आदत पड़ चुकी होगी कि आप कर यही लोगे इंशाल्लाह, ठीक है। शुरू करें आप काम। तो ये फिलहाल मैंने आपको सिर्फ क्या सिखाया, अभी मैंने सवाल नहीं शुरू किया। पहली बात क्या सिखाई है, एनुइटी के फार्मूला की सबसे पहली खसूसियत आज क्या देखी आपने, ये कैश फ्लो जितने भी होते हैं उनको पहले कैश फ्लो से एक पीरियड पीछे, साल ना कहें, साल ना कहें, पीरियड कहें, क्योंकि साल भी हो सकता है, ये छः महीने भी हो सकते हैं, ये क्वार्टर भी हो सकता है, ये मंथ भी हो सकता है। ओके जी, बे वो, वो ला, वो लाते हैं, वही तो आज लाना है, ठीक है जी। तो थर्टी, ये देखो, हाँ नहीं, ये इसमें भी, इसमें भी वैसे ही है, तैंतीस में जाके दरमियान में आना, तो तब तक अगर पहुंच गए वहां तक तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं तो बल्कि ऐसा करते हैं थर्टी वन मैं करवाता हूँ, थर्टी टू में सिर्फ ये है कि आ, वो लगना नहीं है एनुइटी का फार्मूला, क्योंकि थर्टी टू में दो ही कराए हैं और दोनों मुख्तलिफ हैं, तो वो आप घर पे कर लेना, ठीक है। मिस एक है सही, वो मिस वाला सिनेरियो तो मैं समझा देता हूँ अभी वन, तो फिर मैं थर्टी थ्री पे चला जाऊँगा, थर्टी थ्री मैं करवाता हूँ, उसमें वो दरमियान में मिस होगा। उसके बाद हैवी सवाल है थर्टी फोर, थर्टी फाइव, ये अगले दोनों सवाल बड़े हैवी हैं, बड़ा मज़ा आएगा आपको, क्योंकि यहाँ पर मामला क्वार्टरली पे पहुँच जाना है और सेमी एनुअल पे। तो ये आप होमवर्क में लड़-, लड़ाई झगड़ा करेंगे, छः दिन सुकून से बैठ के एंजॉय करेंगे, ईद ईदी है आपकी ईदी, ठीक है। उसके बाद जब आप आएंगे तो मैं ये सवाल करवाऊंगा आपको खुद, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि आप लोगों को जो काम आधे घंटे में समझ आना था, आप लड़के आए होंगे पंद्रह मिनट में वही बात समझ आएगी आपको, ठीक है। चले आप प्लान हो गया एकदम से,
वहाँ पर ही पीछे चलूँ एसी के वहाँ पर ही पीछे चलूँ।
हैं? हाँ पीछे चले जाओ, हवा, हवा कम करवा दें इसी की, हवा कम ऊपर करवा दें यार इसको, बैठो आप जी।
ऊपर करा दे।
Thirty one, a company acquired a plant on lease.
ऑन यकम जनवरी उन्नीस following details are relating to this lease. Lease term है चार साल, डिस्काउंट रेट है ten percent, under the agreement three installments. अब जैसे ही आपको ये नज़र आता है ना, जब भी मैंने बताया था एक बार, याद है, जैसे ये नज़र आता है आपको, आप फ़ौरन समझ जाते हैं कि एक माफ़ी है, हॉलीडे है, ठीक है।
एक साल का हॉलीडे
अब हमारे पास जब पहले इस तरह का सवाल आया था तो गालिबन वो एडवांस का सवाल था, इसलिए शायद बचत हुई है, जो भी था बहरहाल। खैर चले अब देखते हैं। Under the agreement three instalment of hundred million each are to be paid in arrear commencing from end of second. इसका मतलब पहले साल का एंड माफ़ी हो गई, यानी यकम जनवरी उन्नीस पे अगर ये एसेट लीज पे लिया था तो इकतीस दिसंबर उन्नीस में पहली किस्त पे होनी थी, नहीं हुई, कब पे हुई, ठीक है, और फिर इकतीस दिसंबर इक्कीस और इकतीस दिसंबर बाईस, ठीक है।
कल दिसंबर दो हज़ार बीस।
अब वर्किंग वन, लीज कौन सी है जी? वैसे डिस्काउंटिंग तो कर रहे हैं आप, लीज देखें जी कहीं पे कोई कहानी शानी।
वैसे ही है।
<laughs> लेसी के सवाल के अंदर तो नॉर्मल ईजी होती है जी। लेसी के सवाल working number one, lease payments. Lease payments बताइएगा जी। सिफर जमा
ज़ीरो सौ।
सिफर जमा सौ जमा सौ जमा सौ, मैं इस तरह से कर रहा हूँ, मुझे पता है आप तो तीन सौ लिख सकते हैं डायरेक्ट, पर्चे बेशक लिखिएगा, ज़रा कॉन्सेप्ट पक्का कर रहे हैं हम। Plus hundred plus hundred is equal to three hundred.
Hundred plus hundred three hundred.
अब ये कहानी ऐसे है, एक दो तीन, यहाँ पे सिफर है, यहाँ पे सौ है, सौ है और सौ है। क्या कहा है आपको? एनवीडी लगाएं, यहाँ पे आएं, यहाँ से फिर सिंपल डिस्काउंटिंग करके वहाँ जाएं, ठीक है।
तो एक
अब इसको करने के लिए हमने जो है ये present value of lease payment जब निकालनी है तो जगह छोड़कर हम वर्किंग टू पहले कर लेते होते हैं, ऐसे ही है ना, डेट इंस्टॉलमेंट।
जी सर। इंस्टॉलमेंट।
लेकिन एक मिनट के लिए रुक कर मेरी बात सुन लीजिएगा, अभी ना नोट करें इसको, एक छोटा सा, एक छोटी सी बात करनी है, एक minute. Date, instalment, principal, interest और बैलेंस। अच्छा, बैलेंस के बाद ना आपने थोड़ी सी जगह छोड़नी है
ओके।
आज, जितनी बैलेंस की जगह है, मतलब मैं यहाँ पे कोई दो तीन चीज़ें प्लस माइनस कर सकूँ, एक दो चीज़ें बस, इतनी सी जगह छोड़ देनी है आपने, ठीक है ना। ये जितने कॉलम बैलेंस के कॉलम जितनी जगह और छोड़ दें थोड़ी सी एहतियातन, ठीक है। अच्छा जी, अब ये मैंने पहले क्यों बनाया, ताकि मैं डिस्काउंटिंग कर सकूं। किस दिन लीज शुरू हो रही है जी?
एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस।
दो हज़ार उन्नीस।
सवाल एरियर या एडवांस? इधर देखो जी, कोई नई चीज़ नहीं की, इधर देखें इधर देखें, कुछ नहीं किया, सिर्फ ये बात की है कि किराए, ये लीज चार साल की है और इस दिन शुरू हो रही है लीज, और एरियर में किराया आने और पहला किराया कोई नहीं है, उसके बाद दूसरा तीसरा चौथा साल जो उसके एंड पे किराए हैं, बस इतनी सी बात की, ठीक है। इस सवाल में यही कुछ लिखा हुआ है, ओके, सही है। अब इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस आएगा तो पहला किराया कोई नहीं, ये हम टाइम लाइन बना के टाइम नहीं ना ज़ाया करेंगे, हम टाइम यहीं पर ज़ाया करेंगे क्योंकि वो ज़ाया नहीं होगा, ये तो बनाना ही था, ठीक है। उसके बाद इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस पर सौ, इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस पर सौ, इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस पर सौ और इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस पर भी सौ, यही था ना ये।
सर तीन तो
अच्छा, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, ज़्यादा हो गया ना, चार साल था, सॉरी मैं पाँच साल पे ले गया जी, सही है।
सर तीन इंस्टॉलमेंट
अच्छा अब इधर देखो, ये सारे यहाँ पहुँचेंगे, बोलो, यहाँ से फिर अलग गाड़ी के करा के इनको, यानी ये मुख्तलिफ इलाकों से पहले स्वात से, दीर से सारे इकट्ठे हो गए इस्लामाबाद, और फिर यहाँ से लाहौर की गाड़ी इन्होंने ली और ईद के बाद वापस आ गए के पी के वाले सारे, ठीक है ना, सही है।
जी सर। जी सर।
हाँ, तो ये अब हमने इनको सिखाना है कि कैसे ये आएंगे वापस, ठीक है। वहाँ से ये इनको हम वहाँ के हम, हम उन्हें कहेंगे यार तुम पिंडी तक तो पहुँचो जैसे भी पहुँचना है, तो वो फिर इकट्ठे जैसे भी आएंगे, ठीक है ना। एनुइटी का फार्मूला वहाँ तक लगा के फिर एक ही गाड़ी में इनको लेकर आएंगे हम लाहौर, ठीक है जी। तो डिस्काउंटिंग करें तो hundred into one minus interest rate क्या था, Raise to power minus कितने सौ हैं, हाँ minus three divided by point one.
दस percent. तीन तीन। point
अच्छा अब ये जो है ना ये ये यहाँ पे आ गए, ठीक है।
वन।
अब उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, अब उसके बाद हमें इनको सिंपल डिस्काउंटिंग करनी पड़ेगी। One point one zero raise to power minus four नहीं,
नौ सर एक से पीछे लाना है।
हाँ एक साल पीछे इकतीस दिसंबर उन्नीस से यकम जनवरी उन्नीस पर आना है, तो माइनस इस तरह की चीज़ एंड पे आया करती थी ना, वो जी are B you ji are B वगैरह होते थे, तो हम कहते हैं वो तो असल में यहाँ पड़ा था तो उसको यहाँ लाने होते थे, ठीक है। मैंने कहा वैसे लग रहा है उस जैसा तो जी सही है, गॉट it.
दो सौ छब्बीस।
नहीं बताएं जी आंसर, तो ये टू ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। वैसे इसका आंसर क्या आता है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर ये टू फोर्टी नाइन था, लेकिन अभी प्रेजेंट वैल्यू हमारी यकम जनवरी नौ पे नहीं आई, समझ आती है बात, समझ आती है बात, यानी कि एनुइटी लगाकर यहाँ टू फोर्टी नाइन आया था, इसको मजीद डिस्काउंट किया तो ये टू ट्वेंटी सिक्स पे पहुंच गया।
जी सर।
ओके, सिंपल कर सकते थे, वही बात डंकी वर्क कर लें आप, हंड्रेड इंटू करें ज़रा चेक जल्दी से, one point one raise to power minus two plus hundred into one point one raise to power minus three, ये तीन, ये, ये दो साल पीछे गया, ये तीन साल पीछे गया, ये चार साल पीछे गया, plus hundred into one point one raise to power minus four, answer is
Two two six.
ठीक है टू ट्वेंटी सिक्स ही आना है, पता नहीं आपका क्यों टू ट्वेंटी ना, पता नहीं क्या आया जी। तो भाई ये काम इसलिए नहीं करना कि अगर यही पंद्रह बीस इंस्टॉलमेंट वाला सवाल हो तो हम तो मर जाएं ये काम करते करते। तो एनुइटी का फार्मूला लगाएंगे जहाँ मुमकिन होगा लगाएंगे। ओके सही है, कोई मसला?
No sir.
चलें जी, प्रेजेंट वैल्यू आ गई लीज पेमेंट्स की, यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम अपना लीज अमोर्टाइजेशन स्केड्यूल। हाँ जी, ट्वेंटी थ्री का इंटरेस्ट थाउजेंड, थाउजेंड में कर रहा हूँ, ये राउंड कर रहा हूँ, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का इंटरेस्ट बनता है, बोलो कितना प्रिंसिपल?
Six twenty. Yes sir. Yes sir.
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं सर, सारा इंटरेस्ट आएगा।
आप प्रिंसिपल ज़ीरो हो गया।
ओए कोई इंटरेस्ट नहीं है इस तेईस में, ओए ये तेईस भी पे नहीं हुआ, पेमेंट तो हुई कुछ नहीं। अब मामला ये है जो पहली बार आप देख रहे हैं, एक पेबल, हाँ जी बिल्कुल कंपाउंडिंग जिसको कहते हैं, ये काम करना पड़ेगा, ठीक है।
तो ये उसमें ऐड
पहले से पेबल था दो सौ छब्बीस रुपए, वो पेबल तो था ही, ये इंटरेस्ट भी अपने ऊपर इन्होंने डाल लिया, ये इनके गले अब पड़ चुका है और ये अब कंपाउंडिंग होगी, अब यानी, यानी, यानी अब इंटरेस्ट पे भी सूद पे भी सूद लेंगे ये लोग, ठीक है।
वो ऐड करेंगे।
तो ये two twenty six plus twenty three, यानी ये, ये प्रिंसिपल था, जबरदस्ती इंटरेस्ट को इसका हिस्सा बना दिया आपने, ठीक है जी।
three
कितना हो गया?
Two four nine.
Two forty nine. अब अगले पीरियड के अंदर जब इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा तो वो इस ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन पर लगकर पच्चीस रुपए इंटरेस्ट जी।
twenty five seventy
अब सेवेंटी फाइव
one
और one seventy four
one seventy four four
जी।
seventeen
अच्छा, अब ये जो प्रिंसिपल सौ पे हुआ ना, सौ, इसमें जो प्रिंसिपल पे हुआ, सारा प्रिंसिपल होगा या कुछ और भी चीज़ है? चलो देखते हैं, छोड़ो फिलहाल, फिलहाल चलो, चलो पूरा कर लें इसको, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं,
क्या हो गई? ये परेशानी हो गई तो हो गया।
अभी दिखाता हूँ एंट्री में, मैंने कहा बताता हूँ जाके जरा, ठीक है जी।
seventeen eighty three ninety one
सेवनटीन का interest, eighty three, ninety one, attentive कर लिया ना अब आपको, बस ये चाहता था मैं जी।
nine ninety one
nine, ninety one और ज़ीरो।
अच्छा जी, उन्नीस और बीस की एंट्रीज करते हैं। फॉर द ईयर एंडेड इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, यकम जनवरी उन्नीस, right of use debit, lease liability, बोले हाँ पता है,
Two four two twenty six
Two twenty six.
टू ट्वेंटी सिक्स। उन्नीस का साल गुजर गया, कोई किस्त पे नहीं हुई, ठीक है, लेकिन साल के एंड पर इंटरेस्ट तो बुक करना है, तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस पर एंट्री की आपने इंटरेस्ट एक्सपेंस डेबिट और इंटरेस्ट पेएबल क्रेडिट ट्वेंटी थ्री रुपीज़ से, ठीक है जी।
इंटरेस्ट तो आएगा।
और उसके बाद इकतीस दिसंबर उन्नीस पे एक और काम तो भूलेंगे नहीं ना, राइट ऑफ यूज़ को डेप्रिशिएट तो करें भाई, भूल गए लेसर का सवाल करते करते लेसी को भूल ही गए हैं, इसीलिए अब हम मिक्सचर किया करेंगे, कभी कुछ तो कभी कुछ। आज होमवर्क में भी लेसी का सवाल होगा, ठीक है ना, अब हम ऐसे ही करेंगे, कभी कोई कभी कोई सवाल उठा लिया, कभी कोई उठा लिया, भूलने कुछ नहीं देना अब आपको। यही तो वो मौका है जब आपने पक्का करना है इसको। Depreciation debit, accumulated depreciation credit, two twenty six है डिवाइडेड बाय फोर, जी नहीं आ जाना था, two twenty six divided by four, fifty seven.
fifty seven से डिवाइड बाय फोर फिफ्टी सेवन
जी बच्चों कोई मसला? चल जा यार, ओके। अच्छा जी, अब अगले साल की एंट्रीज करें, उधर रहे उधर रहे, करें अगले साल की एंट्रीज। अच्छा मैं करूं, चलो ठीक है जी मैं कर देता हूँ। अच्छा बच्चों, अब अगला साल जब आएगा फॉर द ईयर एंडेड इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस, तो लीज पे दोबारा एसेट नहीं लेना, ठीक है। उसके बाद इकतीस दिसंबर बीस पर जाकर ये सौ रुपया पे हो रहा है, तो इकतीस दिसंबर बीस कैश क्रेडिट हो गया हंड्रेड से। अब इधर देखें ज़रा, इंटरेस्ट एक्सपेंस कितना डेबिट करेंगे, सेवेंटी फाइव। बात समझ आती है? अब बोलो, और sorry sorry twenty five interest expense debit हो गया
twenty five sir.
ट्वेंटी फाइव। बाद में लिखिएगा, एक मिनट एक मिनट देख लें ज़रा। ट्वेंटी फाइव। अब बच्चे पुरानी आदत के मुताबिक यहाँ पर सेवेंटी फाइव लिख देंगे लीज लायबिलिटी,
लेकिन सारा प्रिंसिपल ही है।
तो सारा प्रिंसिपल, तो ये तेईस तो फिर सारी ज़िंदगी पेबल ही रह गया ना, ये तो फिर कभी भी पे नहीं होगा।
तो पहले करेंगे
ये सिर्फ प्रिंसिपल अमाउंट पे नहीं हुई। अब ज़रा गौर फरमाइएगा, गौर फरमाइएगा, हमने यहाँ पर तेईस रुपये के इंटरेस्ट को, ये क्या था, ये प्रिंसिपल का कॉलम होता था ना, ये प्रिंसिपल अमाउंट है ना, डिस्काउंटेड फिगर। हमने तेईस रुपए के इंटरेस्ट को ज़बरदस्ती प्रिंसिपल का हिस्सा बना दिया था। अब जब ये पेमेंट हुई है तो इस पेमेंट के अंदर सिर्फ प्रिंसिपल नहीं है बल्कि ये इंटरेस्ट भी है। सबसे पहले इसी को पे किया जा रहा है, और सही है, ज़बरदस्ती
सबसे पहले सबसे पहले पिछले साल के इंटरेस्ट को पे करेंगे।
मतलब यही होता है ना, इस पचहत्तर के अंदर इंटरेस्ट भी पड़ा है क्योंकि हमने प्रिंसिपल का पार्ट ज़बरदस्ती इसको बना दिया था। तो ये पचहत्तर में सिर्फ प्रिंसिपल की पेमेंट नहीं है, इसमें हम कहो कहो कहो, कहो कि इसका इसका सारा पेबल पे हो गया, क्योंकि अगर ये नहीं कहोगे तो ये तो पेबल पड़ा रह जाएगा, ठीक है। अल्टीमेटली हो तो पे ही रहा है ना वो इंटरेस्ट, ठीक है। तो अब ये एंट्री की तरतीब क्या बनेगी, मशवरा ये है इसको ऐसे किया करेंगे हम। सबसे पहले जब ये मामला आ जाए तो आपने क्या करना है, आपने इंटरेस्ट एक्सपेंस बुक करना है अपने साल का, कितना है जी, ट्वेंटी फाइव।
Twenty five.
उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप में ये इंटरेस्ट पेएबल को क्या करना है, डेबिट करके ख़त्म करना है, पे करना है। इंटरेस्ट पेएबल कितना, ट्वेंटी थ्री।
Twenty
और उसके बाद आपने बैलेंसिंग फिगर लीज लायबिलिटी निकाला करनी है, ठीक है। तो lease liability debit balancing figure निकाला करनी है आपने इस एंट्री में, ठीक है जी। फिफ्टी डन जी, मज़े का काम है ना, है ज़रूरी था ना आना आज, देख लो। तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस पर डेप्रीसिएशन की एंट्री उसी तरह से, depreciation expense debit accumulated depreciation. अभी दरमियान में भाई की फरमाइश के मुताबिक हमने गायब करने, लेकिन आपकी अगर बुनियाद यहाँ पे मजबूत हो जाती है तो फिर मसला ही कोई नहीं इंशाल्लाह। ले जी, ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, लिख दिया क्वेश्चन थर्टी वन, पेज नंबर, ठीक है जी थर्टी टू। देखें जी थर्टी टू पढ़ें, ये होमवर्क में वैसे तो, लेकिन पढ़ें तो सही।
तो यानी सर अगले साल के अंदर गलत है वैसे कि
नहीं गलत नहीं आया भाई,
प्रिंसिपल लेस करते हैं ना
प्रिंसिपल लेस करते हैं किस में से,
उसमें से ये, लेकिन ये प्रिंसिपल
प्रिंसिपल में से प्रिंसिपल लेस करते हैं ना।
यस सर
तो ये तेईस अगर ऐड ना करते तो यहाँ दो सौ छब्बीस पड़ा होता, तो उसमें से फिर पूरा प्रिंसिपल ही लेस करते, लेकिन दो सौ छब्बीस में तो आपने तेईस ऐड कर दिया, अब ये प्रिंसिपल प्लस तेईस रुपये का इंटरेस्ट है, तो तो फिर सेवेंटी फाइव सारा प्रिंसिपल नहीं है।
ठीक है वन सेवेंटी फोर ही आता ठीक है।
ओके अच्छा जी थर्टी टू थर्टी टू, अच्छा thirty two, B company acquired a plant on lease on यकम जनवरी दो हज़ार उन्नीस। लीज टर्म तीन साल है, बोलो। ये following details are relating, are relating to this lease. Lease term है थ्री इयर्स, डिस्काउंट रेट है ten percent per annum. Under the agreement two instalment of hundred and eighty are paid in arrear on इकतीस दिसंबर बीस एंड इक्कीस। अब ये उन्नीस बीस इक्कीस ये मामला था, बीस के एंड में सौ, इधर अस्सी, ये मिस है। तीन साल की लीज और किराए दो है। अब यहाँ पे तो भाई चक्कर ही कोई नहीं ना एनुटी वाला, सिंपल डिस्काउंटिंग करोगे और ट्रीटमेंट हंड्रेड परसेंट सेम है। पहले वाले रेंटल की मिसिंग की वजह से वो इंटरेस्ट तो कैलकुलेट होगा, लेकिन वो प्रिंसिपल में ऐड, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेम यही है सवाल, बस फ़र्क ये है कि यूँ एक तो ये तीन साल का है, जीरो हंड्रेड एटी, तो यहाँ पे सिंपल डिस्काउंटिंग करोगे, ये लाल वाला काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कर लोगे। सोल्यूशन वैसे किताब में है, लेकिन आपने नहीं देखना जब तक कर नहीं लेना। मैं तो ये सवाल करवाना चाह रहा हूँ आपको, सीधा ही ले जाओ पान, इसको पहले इधर लाएं, फिर इसको इधर लाएं, सिंपल डिस्काउंटिंग करके दोनों को लाना पड़ेगा, फिर दोनों को सिंपल डिस्काउंटिंग करके इधर लाए, ले जाएं, तो यार लाहौर की गाड़ी सीधी आ तो रही है, ज़रूर पिंडी रुकना है। वो तो अब है ही है, ये तो ये बताया जा रहा है ना कि अगर तो आपके कैश फ्लोज बराबर ही नहीं है तो फिर एनुइटी तो लग ही नहीं सकता।
लगी नहीं सकती
एनुइटी का फार्मूला सारे कैश फ्लोज को पहली पेमेंट से एक पीरियड पीछे ला के छोड़ता है। सिंपल डिस्काउंटिंग तो जहां मर्जी ले जाओ, ठीक है, इसको पकड़ के डायरेक्ट ले नहीं जाते यहाँ पे, ये माइनस थ्री और ये माइनस फोर, ओके, ओ माइनस टू माइनस थ्री, पिछला साल चार तीन जी। C company acquired a plant on lease on यकम जनवरी उन्नीस, ए बी हो गया सी, ए बी सी सिखा रहा हूँ आज आपको। C company acquired a plant on lease on यकम जनवरी दो हज़ार उन्नीस। थोड़ी सी मैं इसके अंदर थोड़ी सी स्पीड रखी हुई है, काम सिंपल है, प्लस मैं ये चाह रहा हूँ कि आपको थोड़ा काम मिले, बाकी तो इंशाल्लाह कोई भी मसला है तो ईद के बाद आकर मैंने वो सवाल डेटॉल लिमिटेड वाला भी करवाना ही है आपको। इसमें भी आपको शायद किधर गया ये क्वार्टरली वाले में थोड़ा सा मसला आए जो छत्तीसवां है, ठीक है ना, ये पैंतीसवां चौंतीसवां, इनमें मसला अव्वल तो बुनियाद पक्की रखेंगे तो मसला आने नहीं वाला। अच्छा जी, और बुनियाद यहाँ पक्की हो जाएगी।
वैसे
C company acquired a plant on lease on यकम जनवरी उन्नीस। Following details are relating to this lease. Lease term six years, discount rate ten percent per annum. Under the agreement four installments of two twenty each. Lease term कितने साल की और इंस्टॉलमेंट्स दो बीच में miss are to be paid in arrear on इकतीस दिसंबर उन्नीस बीस तेईस चौबीस। हो गया भाई दरमियान में मिस। मामला क्या हो गया अब? मामला अब कुछ ऐसे हो चुका है कि टाइम लाइन वैसे दिल तो नहीं था बनाने का, लेकिन चलो कितने साल की लीज है जी?
छः साल की।
छः साल की। एक दो तीन चार पाँच और छः। एरियर में, एरियर में पे होना है दो सौ बीस, पहले दो साल पे हो रहा है, फिर दो साल कोई नहीं है, फिर दो साल हो रहा है। इन दो पर एनुइटी लगाओगे ये तो अपने मंजिल मकसूद पे पहुंच जाएंगे। इन दो पे एनुइटी लगाओगे ये इधर आएंगे, इनको फिर लेकर आना पड़ेगा एक दो तीन चार साल पीछे। अ, एक मिनट
सिंपल कर लेता हूँ ज़्यादा अच्छा लगेगा।
भाई कर लें, मैं तो आपको सिखा रहा हूँ, वजह बता दी है कि क्यों सिखा रहा हूँ, ये बताया आपको कि क्यों सिखाया जा रहा है कि लंबे सवालों में काम आए, तरीका सीखें, बाकी आपकी मर्ज़ी है जो मर्ज़ी करें, ठीक है, बाकी आपकी मर्ज़ी है। आप चारों को सिंपल डिस्काउंट करें, मैंने मना किया, चार सौ आ जाए इंस्टॉलमेंट्स, चार सौ को करें आप, बेशक मुझे कोई मसला नहीं, ठीक है। देखो ना बीस पच्चीस इंस्टॉलमेंट्स वाला सवाल दे दे आपको, बीच में एंट्री उसने एक साल की करवानी हो तो वर्किंग तो आपको पड़ गई ना सारी, तो एक काम सीख तो लो भाई, करो बेशक जो मर्जी, ओके। अच्छा जी, अब ये ऐसे तो करना ही नहीं होता, आपको पता है, हम तो बनाते हैं इसके लिए अपनी वर्किंग वन और वर्किंग टू। तो working one lease payments, lease payment हम यूँ लिखेंगे, ज़रा पक्का हो जाए, दो सौ बीस जमा दो सौ बीस जमा सिफर जमा सिफर, ज़रा असगर को बुलाएं, जमा दो सौ बीस जमा दो सौ बीस,
P V F L P
ठीक है। अब present value of lease payment निकालनी हो, अब पर्चे में तो आपने टू ट्वेंटी इंटू फोर कर देना चुप करके सुकून से, पर अभी तो सिखाया जा रहा है ना, ऐसे लिख रहा है, ठीक है।
date instalment
अब पी वी एफ एल पी से पहले हम वर्किंग टू कर लिया करते हैं ताकि एहतियातन हमें गलती के चांसेस ना रहे, हमें पता लग जाए। तो डेट, इंस्टॉलमेंट, ये दो भर लेंगे, प्रिंसिपल, इंटरेस्ट और बैलेंस। जी, यकम जनवरी उन्नीस पर लीज स्टार्ट हो रही है और एरियर में किराए हैं इकतीस दिसंबर उन्नीस पर दो सौ बीस है, इकतीस दिसंबर बीस पर दो सौ बीस है, इकतीस दिसंबर दो सौ, दो हज़ार इक्कीस पर सिफर, इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस पर सिफर और इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस पर दो सौ बीस पूरा हो गए।
दो सौ बीस एक और एक और।
अब इधर देखें, ये मैं समझा रहा था आपको टाइमलाइन ना बनाया करो। इन दो को डिस्काउंट कर लो और इन दो को डिस्काउंट कर लो, लेकिन फिर इनको मजबूरन आपको लाना पड़ेगा इधर।
एनुइटी
ये सिर्फ सिखाया जा रहा है आपको इस तरह से करना है ताकि आप मुश्किल सवालों में ये काम कर सकें। डिफरेंट तरीके से लोग करते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है जी। सबसे पहले तो यकम जनवरी, P V of L P मुझे किस दिन चाहिए जी? यकम जनवरी 2019 पर चाहिए होती है ना, बोलो। तो पहले तो मैं इन 220 को कहता हूँ आओ भाई, वन माइनस क्या रेट है, one point one raise to power minus two divide by point one, ये तो हो गए जनाब पहले दो, प्लस दो सौ बीस into one minus one point one raise to power minus two, यह ये भी दो थे, ठीक है ना,
जी sir. Ten minus two yes sir.
Divide by point one. लेकिन ये वाले जो दोनों हैं ये इकतीस दिसंबर बाईस पे अभी पहुंचे हैं, इनको कितने साल पीछे लाना है? एक दो तीन बेटा,
चार साल। चार साल सर एक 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 जनवरी पे लाना है ना हमने। इकतीस बारह पे
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, एक इकतीस दिसंबर बाईस पे खड़े हैं, इकतीस दिसंबर इक्कीस बीस उन्नीस, इकतीस दिसंबर उन्नीस नहीं, यकम जनवरी उन्नीस पे, चार, बिल्कुल चार साल पीछे लाएंगे इंटू।
One point one
अब लाल वाला काम कर लेते हैं हम, इस सारे को आप one point one raise to power minus four कर दें, तो आंसर क्या आ गया जी?
four six forty three six forty three
six forty three. लें जी, स्टार्टिंग पॉइंट आ गया हमारे पास सिक्स फोर्टी थ्री। अब interest sixty four, principal one fifty six बनता है बेटा जी, सिक्सटी फोर जी, ये बता दें,
Five seventy
ये four eight seven four eight seven four eight seven
हाँ four eight seven, बड़ी मेहरबानी, फोर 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 पता नहीं क्या कह रहे थे। अब ये आज ये फोर <laughs> सुपारी रखी हुई थी मुंह में, वो रमज़ान है वरना हम कह देते जी। भाईजान मेहरबान कदरदान हो गई इस साल की इंस्टॉलमेंट पे, तो हो गया ये इंटरेस्ट भी पे, कोई कंपाउंडिंग नहीं। भाई नहीं बुलाया आपने,
वो नहीं बैठे हुआ तो भाई फोन कर।
अच्छा तो आते भाई को बुला लेना था, हाँ उन्हें बुला लो जी। उसके बाद फोर एटी सेवन का बन गया फोर्टी नाइन जी, one seventy one
one seventy three one six
three one six. अब ये थ्री वन सिक्स जो है
thirty two
इसका थर्टी टू का इंटरेस्ट आया, लेकिन पेमेंट ही कोई नहीं हुई, प्रिंसिपल भी कोई नहीं। अब इस तीन सौ सोलह के अंदर कंपाउंडिंग शुरू हो जाएगी।
Three forty eight three forty eight eight
three forty, भाई सर ने क्लास शुरू कर दी है, सर कहना आज बच्चे कम है ज़रा लेट जाइएगा, पाँच सात मिनट तक मैं छोड़ दूंगा बच्चों, बताना नहीं सर को, बस कवर कर लेना ज़रा।
कह दो सर के अगर सर बच्चे कम थे ज़रा लेट शुरू किया सर ने तो अगर पाँच मिनट मिल जाए। पाँच मांग लो पाँच वैसे। अच्छा जी thirty five
पैंतीस का interest three three eighty three
अब three forty eight plus thirty five three eighty three अब इस थ्री एटी थ्री पर लगाओ।
three eighty three thirty eight point thirty eight आ जाएगा।
बाकी वन एटी समथिंग टू जी ये बताओ मुझे three eight
थ्री फोर्टी
Two zero one one
two zero twenty nineteen ना कर लें इसको राउंडिंग कर लें।
ट्वेंटी कर लें
नहीं इधर मुझे इधर मुझे दो सौ एक चाहिए या नाइनटीन राउंडिंग है जी ठीक है तकलीफ़ किसी को हो तो वो बेशक लिख ले फिगर पूरी और एक आध रुपया आता रहे उससे वो गलती नहीं होती।
मिलिए ना।
मिलियन है या बिलियन है I don't have any problem because it's not mine है केड़ा मेरा है।
पाँच फिगर सिंगल
अच्छा जी आप सुने बाकी एंट्रीज तो ज़बानी करवा लें सिर्फ मैं करूँगा चलो कर ही लेते हैं क्विकली। ज़बानी ज़बानी सुनो एंट्रीज हुई पड़ी हैं सोल्यूशन में सोल्यूशन में सोल्यूशन में एंट्रीज हुई पड़ी हैं आप सोल्यूशन ओपन कर लीजिए बेशक इस सवाल का सोल्यूशन किताब में ओपन कर लीजिए मैं एंट्रीज बोलूँगा सिर्फ। Six forty three right of use debit lease liability credit done.
lease liability credit
इकतीस दिसंबर उन्नीस पर lease liability debit एक सौ छप्पन इंटरेस्ट एक्सपेंस डेबिट चौंसठ और कैश क्रेडिट दो सौ बीस।
lease liability debit
मैंने सिर्फ मुश्किल साल वाली एंट्री करनी है,
depreciation
उसके बाद डेप्रिसिएशन डेबिट और अक्यूमुलेशन क्रेडिट डन जी।
एक सौ सात से। जी सर।
आगे बढ़े इकतीस दिसंबर 2020 की एंट्री बनी lease liability debit interest expense debit cash credit और डेप्रिसिएशन डेबिट अक्यूमुलेशन क्रेडिट डन जी।
lease liability cash वही।
उसके बाद आता है इकतीस दिसंबर इक्कीस। अब इकतीस दिसंबर इक्कीस के अंदर आपको यार ज़रा क्विकली कर ही लें यार, ज़रा मेरी तसल्ली हो जाएगी। हम्म
इक्कीस ही कर लें सर, वो दूसरी तो हो गई है।
ठहर जाओ। फॉर the year ended इकतीस दिसंबर उन्नीस पहली एंट्री यकम जनवरी उन्नीस पर राइट ऑफ, बिल्कुल क्विकली करेंगे, right of use debit lease liability credit.
राइट lease Six forty three से सिक्स फोर्टी थ्री से सर।
Next इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस पर
इकतीस बारह lease liability debit interest expense debit
lease liability debit interest interest expense debit और cash credit
cash credit one fifty six से वो लीज लायबिलिटी सिक्सटी फोर से और टू ट्वेंटी
डन जी। डेप्रीसिएशन डेबिट ये कर लेना, ये कर लेना।
एक सौ सात से। जी सर।
आगे बढ़ें जी। नेक्स्ट नेक्स्ट बीस के साल के अंदर भी कोई गड़बड़ नहीं है, सब जैसे आज से पहले चलता है वैसे ही चलेगा।
पहली एंट्री नहीं होगी
तो दो हज़ार बीस की एंट्री है, लिख ले भाई जी। दो हज़ार बीस की एंट्री क्या होगी?
पहली नहीं होगी दूसरी lease liability debit
पहली कोई नहीं है, दूसरी एंट्री है इकतीस दिसंबर बीस की lease liability debit interest expense debit cash credit जी one seventy one forty nine
cash एक सौ one seventy one forty nine two twenty जी सर।
वो आप कर लेंगे इंशाल्लाह डेप्रीसिएशन।
ऑनलाइन वाले तो फोर एक्स
उसके बाद 2021 आ गया जी।
जी सर। नहीं interest expense debit interest payable credit.
हाँ, अब चूँकि किस्त तो पे हुई नहीं, लेकिन 21 के साल का इंटरेस्ट यकम जनवरी 20 से इकतीस दिसंबर, यकम जनवरी 21 से इकतीस दिसंबर 21 तक का एक साल का इंटरेस्ट वो पे नहीं हुआ, पेबल में ऐड तो कर लिया हमने, लेकिन उसकी एंट्री भी करनी पड़ेगी।
Payable बन गया।
तो एंट्री क्या बनी जी?
Interest expense debit interest payable credit.
Interest expense debit और इंटरेस्ट पेबल क्रेडिट 32 से। उसके बाद डेप्रिसिएशन की एंट्री करेंगे आप घर पे, ठीक है। उसके बाद जी 2022 में भी कोई चक्कर नहीं है, कोई बात नहीं, ये सारी एंट्रीज वैसे हो सकती थी आसानी से जी।
C E था।
इकतीस दिसंबर 2022 पर इंटरेस्ट एक्सपेंस डेबिट और इंटरेस्ट पेएबल क्रेडिट। अब कितना हुआ है जी इस साल? ये 35, अगेन इसको पेएबल बनाया, पे तो हुआ कुछ नहीं था, ठीक है जी, 35। अब आता है जी काम का साल जिसकी एंट्री असल में करवानी थी आपको, डेप्रिसिएशन की एंट्री कर लेना, ठीक है। 2023, इसके बाद आगे फिर सिंपल हो जाता है। 2023 में आप जब इकतीस दिसंबर 23 पर पेमेंट करने गए 220 की, तो उसमें आपका अड़तीस रुपये का इंटरेस्ट एक्सपेंस है इस साल का।
पैंतीस।
उसके बाद पैंतीस जमा बत्तीस ये पेबल इकट्ठा ख़त्म करना है, और अगेन बैलेंसिंग क्या कहा आपको, लीज लायबिलिटी निकालनी है।
सिक्सटी सेवन।
बस इतनी सी ही बात है ये, और कुछ नहीं है, ठीक है, है कुछ भी नहीं, बस एक बार करवाना ज़रूरी था कि यार ये ऐसे होता है, ऐसे डर पड़ा रहता है ना, ठीक है। तो इंटरेस्ट एक्सपेंस इस साल का कितना है?
अठतीस।
38, ये इंटरेस्ट एक्सपेंस 38 ये। उसके बाद एक सौ बयासी सारे को लीज लाइबिलिटी ना कह देना, ये जो आपने ज़बरदस्ती दो लाइबिलिटी के अंदर इंटरेस्ट लाइबिलिटी ऐड की थी प्रिंसिपल में, इसको पहले निकालो, पाक साफ करो इसको, ठीक है। तो इंटरेस्ट पेएबल जो है उसमें आपने कितना फेंका हुआ अभी तक, बत्तीस जमा पैंतीस, कितना 67, और कैश क्रेडिट कितने से, 220 से, बैलेंसिंग ये चला जाएगा लीज लायबिलिटी में, बैलेंसिंग लिख देना आप, ठीक है।
पैंतीस। सिक्सटी सेवन। दो सौ बीस है। एक सौ पंद्रह। अगले साल लिखनी ca
उसके बाद डेप्रीसिएशन, आगे तो बस क्लियर नहीं हो गया, आगे तो कुछ भी नहीं है ना, बस सिंपल, वो सिंपल वाली होगी ये वाली,
पेबल तो आएगा नहीं इसमें।
ठीक है, सिंपल एंट्री कर लोगे। अच्छा, उसके बाद ये अगले दोनों ट्राई करने हैं आपने होमवर्क में। ठहर जाओ, अल्लाह हाफिज़। अभी बच्चे कोई नहीं आए बताने के सर ने क्लास शुरू की है, पाँच मिनट वैसे ही मांग लिया हमने, ठीक है।
नहीं वैसे ड्यूटी
तो आपके होमवर्क के अंदर वो तो एक दो छोटी छोटी एग्जाम्पल्स थी ही, असल में तो आपके होमवर्क के अंदर आए हैं क्वेश्चन नंबर 32, 34 और 35।
थर्टी फोर।
इसके बाद आप सब ख़वातीन हज़रात तशरीफ़ ले आएँ पास पेपर ट्वेल्व है डेटॉल लिमिटेड।
वन फोर्टी नाइन।
साफ साफ डेटॉल पाकिस्तान नहीं, वो तो सेफ गार्ड था।
इसमें डीकमीशनिंग भी है।
तो
नहीं किया हुआ।
देख लेना फिर क्या नहीं है, नहीं किया हुआ।
ये मुश्किल
सिर्फ प्रोविजन फॉर डी कमीशनिंग आपको बता दूंगा।
इतना मसला
सवाल तो पढ़ने दो, सवाल के पाँच मिनट मांगे हैं सर से सवाल पढ़ने के, और ये करवाना है तभी तो आपके सामने रखा है भाई, लेकिन आप पहले करके आएंगे भाई।
तो इसका इसका हम इग्नोर करके चलेंगे।
किसको? नो नो, आप सिर्फ बी को इग्नोर करेंगे।
डी कमीशनिंग को
मतलब मैंने क्या कहा, आप सिर्फ बी को इग्नोर करेंगे। अब मैं सारा सवाल पढ़ाता हूं आपको, ठीक है। ऑन यकम जनवरी 2020 Dettol acquired a machine on lease from Lifebuoy for 3 years. The first annual installment amounting to 35 million was paid on यकम जनवरी 20। पहली किस्त पे हो गई जी। And all subsequent annual installments are payable on यकम जनवरी subject to increase of 10% each year. हाँ जी,
एक इंस्टॉलमेंट
क्या लगता है? पहले निकालना लें यही लीजेस, वर्किंग कर लें, ऐसे ही वर्किंग का तो नंबर भी कोई, वर्किंग वन से पहले ये वर्किंग हो रही है, ठीक है। यकम जनवरी 2020 के ऊपर आपने लीज स्टार्ट की है, 3 साल की लीज है,
यस सर।
तो बोलो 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 बोलो, पहला किराया एडवांस में है यकम जनवरी 20 पर कितना,
पैंतीस का
और उसके बाद हर साल कितने परसेंट इंक्रीज है, डिक्रीज या इंक्रीज?
दस परसेंट इंक्रीज है सर।
डिक्रीज, तो one point
इंक्रीज इंक्रीज वन point one one अट्ठतीस इशारिया पाँच।
thirty eight point five, next into one point one करो,
ये आ रहा है forty two point three five.
Four कर लें, ठीक है जी।
करने करने
ये आपने क्या किया जी, इंक्रीमेंट लगा दिया, कोई मसला?
नो सर।
अब ये किराए हैं आपके 2020, 21 और 22 की ये लीज है, ओके, ये 22 है, बतखें नहीं है।
जी
आगे चलते हैं, नेक्स्ट कहता है डी एल, डी एल कौन है?
डेटोल लिमिटेड।
यही जिसने एक्वायर किया, लेसी, लेसी, आज इसी का सवाल करना है आपने, ठीक है। लेसर का मैं खुद करवाऊंगा फिर एंड पे कहीं जाके। D L acquire, D L incurred I D C cost of 5 million, ये वर्किंग 1 2 में आती थी, बारह बार एंट्री में, बारह बार एंट्री में, as an incentive to D L for entering into lease.
नो सर बारह बार
D L welcome welcome, आप हमारे साथ लीज कर रहे हैं। L L L reimburse 2 million, ये क्या है जी?
पहली इंस्टॉलमेंट से लेस।
ये तो लीज इंसेंटिव है, ये तो पहली इंस्टॉलमेंट में से माइनस होगा, ये तो अब्दुल बारी है जी।
अच्छा
तो ये 33 पहला किराया 33, ये चेंज क्या
आप चेंज होंगे अब इसके इसके बाद वन पॉइंट वन तो नहीं लगाएंगे हम थर्टी थ्री पे
किसके ऊपर? 33 पे क्या लगाना है? 33 तो वैसे ही पड़ा हुआ है जहां पे होना चाहिए।
नहीं वन पॉइंट वन इंक्रीज हुआ टेन परसेंट इंक्रीज।
इंक्रीज जो है।
नहीं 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 नहीं, वो पहले बात पूरी करता चला गया ना। देखो उसने क्या कहा, देखो कहता है, अ, ये first annual instalment amounted to पैंतीस was paid and all subsequent are payable on subsequent to increase of ten percent each year. ये बात तो तय हो गई, लिख लिया। फिर वो आया तो लेसर ने कहा चल यार दो मिलियन ये मेरी तरफ से ले ले, ठीक है, तो इसलिए उसको ना छेड़ो। बाकी अगर कोई पर्चे में तैंतीस करके उसको कम कर देता है तो कोई इतना पहाड़ ही टूट पड़ेगा। अगर आधा नंबर काटा भी एग्जामिनर तो आधा ही मतलब वो काट सकता है। ये दोनों तरफ बात जा तो सकती थी ना, लेकिन वो क्लियर कट इंस्ट्रक्शन नहीं थी इस तरह की कि वो जी उसको नेट करके करेगा। अगर कहता तो एक आधे सवाल में शायद कहा भी है, तो फिर नेट करके नेट वाली अमाउंट को लेकर चलेंगे, ठीक है, okay. L L L has incorporated an implicit rate of ग्यारह percent which is not known to D L.
Yes sir.
अगर इसको नोन नहीं है तो फिर ये वाला रेट इस्तेमाल नहीं करना।
अपना इंटरेस्ट अपना
अच्छा नहीं करना तो अपना नहीं, वो छोड़ें, फिलहाल ये इस्तेमाल कर लेना, ठीक है। आपने अपने सवाल के अंदर क्या करना है, घर पे बात करनी है ना, इंक्रीमेंटल रेट ऑफ बॉरोइंग होता क्या है। अभी तो ये बताया था आपको, क्या बताया था वैसे, लेसर सिंपल कौन सा रेट इस्तेमाल करता है, इम्प्लिसिट रेट, और dealer manufacturer
इम्प्लिसिट रेट sir वो जो
higher of what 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 market और इम्प्लिसिट, और लेसी
market rate या फिर इम्प्लिसिट रेट लेसी जो सर ये है कि अगर लेसन ने बताया तो वो
लेसर वाला इम्प्लिसिट, और अगर वो उसे ना पता हो तो अपना। अब वो उसने अपने वाला इंक्रीमेंटल देने के बजाय ये कह दिया यहाँ पर डिस्काउंट रेट ऑफ बारह may be assumed wherever required but not given. अब लेसी का सवाल करते हुए इंटरेस्ट रेट चाहिए था, आप कह सकते हैं कि ये गिवन है ग्यारह, कह सकते हैं गिवन है, रिक्वायर्ड है लेसी के सवाल में, क्या गिवन है? नहीं गिवन। ये ना कह देना सर लेसी को नहीं पता, हमें तो पता है, पागलों की तरह है सर, लेसी को नहीं पता लेकिन सवाल में उसने लिख दिया तो ना हमें पता था, हमने ये यूज कर लिया। और भाई वो कह रहा है लेसी को नहीं पता, अगर नहीं पता तो ये रेट उसके लिए अवेलेबल नहीं है, तो फिर सवाल ने कहा कि जब जहाँ रेट अवेलेबल ना हो वहाँ ये यूज कर लेना। ओके, आगे बढ़ो। The residual value of machine at the end of three years is estimated at thirty years, thirty million. अब ये लेसी का सवाल है, out of which D L has guaranteed what is expected to be paid. Lessee है, lessee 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 lessee, what is expected to be paid.
ten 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 Ten
उसको लाइफ के एंड पे तीस मिलेंगे और तुम बीस गारंटी करके आए हो तो एक्सपेक्टेड टू बी पेड जीरो है, जीरो है, जीरो है। जाके देखो जालिम, और जालिम, और तुमने क्या कर दिया, और तुमने क्या कर दिया यार।
ठीक है सर,
नहीं बात छुट्टी अब खत्म, खत्म, कैंसिल, छुट्टी, छुट्टी बंद हो गई, छुट्टी बंद हो गई। और भाई ये लेसी है, लेसी हो गया, याद आ गया, इसलिए कहता हूँ रिवाइज करो I F R S सोलह, वरना इजी नहीं लेना इसको, खा जाएगा आपको।
हो गया सही।
अच्छा आगे देखें जी, जी आर वी जीरो। हाँ जब लेसर का सवाल मैं आपको फिर किसी को कराऊंगा उस दिन फिर एग्रीमेंट वाली बीस जी आर वी और दस यू जी आर वी, वो बात की बात है, वो लेसर का सवाल है। भूल गए लेसी, भूल गए पुराने दोस्तों को भूल गए, नए नए लेसर दोस्त ना ली लेसी को भूल गए, बेशरम आदमी।
हाँ याद
अच्छा जी, आगे जी, ये लाइन आपके लिए नई है, ये लाइन नई है। G L is also, D L is also obliged to decommission. अच्छा जी, अब देखें, मैं आपको बेस सिर्फ बना रहा हूँ, बाकी सारी बात आपको पता लग चुकी है, ठीक है ना। ये देखें, आपने ये तीन, ये तीन, ये तीन आपके कैश फ्लोज हैं जिनको आपने सिर्फ डिस्काउंट करना है, अमाउंट स्केड्यूल बना लेना है। इंस्टॉलेशन हो, डिसमेंटलिंग हो या, या आईडीसी हो, ये तीनों मैंने कहा था बारों बार जनरल एंट्री में जाते हैं।
I D C हो।
अब इनकी एंट्री सिर्फ देख लो। पहली एंट्री तो आप करोगे right of use debit, lease liability credit की एंट्री जो आप पीवी निकालोगे, ऐसा ही है।
जी सर।
उसके बाद मुझे बताओ आईडीसी कितना पे किया है,
I D C पे किया पाँच मिलियन।
इसके बारे में कोई मसला, ये तो आपको पता है ना।
नो सर।
अब तीसरी चीज जो नई है, समझाऊंगा तो बड़ी तफसील से इंशाल्लाह, लेकिन इसको आप पेबल ही लिख दें।
प्रोविजन
प्रोविजन मुश्किल लफ्ज है आपके लिए, आपने भी नहीं पढ़ा हुआ आई थर्टी सेवन, इफ्रिक वन हमने पढ़ना है, नहीं पढ़ा हुआ हमने। हम क्यों कहें प्रोविजन, हम कहेंगे पेबल। ये वो पैसे हैं जो लाइफ के एंड पे मजदूरों को देने पड़ेंगे, उनकी प्रेजेंट वैल्यू निकालनी जरूरी होती है। बहरहाल पेबल रिकॉर्ड करोगे, ये पेबल क्या है जी, ये डिसमेंटलिंग है, ये है PV of, PV of dismantling cost. Okay, PV of, अब पीवी कितनी है, उसने तो ये कहा है, जरा देखो, DL is obliged to incur a decommissioning cost of 4 million at the end of lease term। तो एंड पर 4 मिलियन है, तो आज की वैल्यू कैसे निकलेगी? अब आज की वैल्यू के लिए ये 12% यूज करो, इसको वापस लेकर आओ, ठीक है, 4 into one point one two raise to power चौथे साल के एंड पे, जी बोलो,
two point eight five. Two point eight five आएगा। Minus three minus three sir.
Three है।
चौथे साल के एंड पे है, 3 साल है, 3 साल के एंड पे कर लो जी, टू पॉइंट
Three sir तीन तीन साल है। टू पॉइंट एट फाइव है। एट फाइव
एट ही कर लो, फिर 9 कर लो, ठहर जाओ, पीवी ऑफ डिसमेंटलिंग, ठीक है, तो 2.85 कर ले यार, लें जी।
एट फाइव आ रहा है।
उसके बाद कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। कितने साल की एंट्री से देखें ज़रा,
इस हमारे साल की बीस साल की।
हमारे साल की बस।
जी सर।
अच्छा, अब उसके बाद किराए की एंट्री करोगे और जब एंड पे डेप्शन निकालने लगोगे तो राइट ऑफ यूज़ में 1 2 3 चीज़ें आएंगी। ओके, ये इंशाल्लाह आप कर लोगे, बाकी मैंने आपको करवाना है, ऐसे गम ना करें, ठीक है, लेकिन क्विकली होगा और ये दोनों सवाल करके आने हैं। बाकी अब मेरे पास यही ईदी थी आपकी, तो आप कोशिश कीजिएगा I F R S सोलह देखें ना, आप 3 दिन पुरानी बात भाई भूला हुआ था, तो इसको रिवाइज़ कर लेना।
भूला नहीं था सर मैंने तो बड़ी लाइन वो थी।
एडवांस ईद मुबारक, अभी भी 3 रातें बाकी हैं प्रोबेबली, ठीक है, तो अल्लाह से मांग लें, अभी भी बहुत टाइम है, ठीक है, अल्लाह तो एक, एक लम्हे में भी राज़ी हो जाएगा। कोशिश करें, जो हो गया उस पर शुक्र करें, ताकि आगे अल्लाह तौफीक दें। अल्लाह हाफिज़।